हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का competitive academia में। इस सीरीज़ में हम UPPSC और RO ARO 2016 के लिए जो re exam होने वाला है उसके लिए जो इम्पोर्टेंट current affairs हैं वो डिस्कस कर रहे थे। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने 11 जून से लेकर के 20 जून तक जो भी इम्पोर्टेंट current affairs हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो डिस्कस किए थे, और इसमें हम 21 जून से लेकर के जो 30 जून तक के इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आज का है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। इस बार का जो हर साल इसकी एक थीम होती है, इस बार की जो इसकी थीम थी वो थी स्वास्थ्य के लिए योग, घर पर योग। तो जैसा कि आपको पता है, ऐसे प्रश्न से ज़्यादातर जो डेट है वो पूछी जाती है और जो इसकी थीम होती है वो पूछी जाती है। इसके अलावा 2014 में जैसा कि आपको पता है 2000, सॉरी यूनाइटेड नेशन में प्रस्ताव पारित किया गया था और 2015 में पहली बार योग दिवस मनाया गया था। उसके बाद से प्रतिवर्ष 21 जून को योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अगला है कि क्लेरा एंड द सन नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये काजुओ इशिगुरो इनके द्वारा लिखी गई है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि 2017 में काजुओ इशिगुरो को जो साहित्य का नोबेल है वो मिला था। इनकी एक बहुत ही फेमस नॉवेल है जिसका नाम है the remains of the day. तो ये बहुत पहले लिखी थी, लेकिन इम्पॉर्टेंट ये पर्सनैलिटी हैं, तो इसलिए इनकी जो एक इम्पॉर्टेंट बुक है the remains of the day, ये हमें पता होनी चाहिए क्योंकि कभी-कभी जो बुक्स होती हैं वो मैच करने के लिए पूछ लेते हैं और करंट में ये बुक है तो ये भी पता होनी चाहिए। अगला है, कोविड नाइन्टीन के कारण अब तक पहली बार ऐसा होगा कि कामाख्या मंदिर में अंबुबाची मेला का आयोजन नहीं किया जाएगा। यह कामाख्या मंदिर स्थित है। तो मेनली पूछा गया कि कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है, तो ये गुवाहाटी में स्थित है और अगर स्टेट पूछे तो गुवाहाटी असम में है। प्रतिवर्ष यहाँ पर मेला लगता है, तो इस साल कोविड नाइन्टीन के कारण वो स्थगित कर दिया गया है, इसलिए चर्चा में है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला है कि शहरी श्रमिकों को 100 दिन के रोजगार की गारंटी वाली योजना श्रमिक को किस राज्य विधानमंडल ने मंजूरी दी है? तो अगर दूसरे राज्य की योजना है तो हमें सिर्फ पता होना चाहिए वो किस राज्य की है, तो ये झारखंड की योजना है। अगला देखते हैं, हाल ही में माउंट मेरापी ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ, यह स्थित है, चर्चा में था इसलिए इंपॉर्टेंट है। माउंट मेरापी ज्वालामुखी इंडोनेशिया में स्थित है और इंडोनेशिया जैसा कि आपको पता है साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है और इसकी राजधानी जकार्ता है। National Institute of Public Finance and Policy NIPFP के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो जो पूर्व आरबीआई गवर्नर थे उर्जित पटेल, उन्हें नियुक्त किया गया है। और इस इंस्टीट्यूट का काम क्या है कि जो रेवेन्यू, टैक्सेशन और वित्तीय प्रबंधन, लोक व्यय, इकोनॉमिक पॉलिसी, इन सब से रिलेटेड जो रिसर्च कार्य होता कार्य होता है वो ये इंस्टीट्यूट देखता है और ये एक स्वायत्त संस्थान है वित्त मंत्रालय के अंतर्गत। अगला है decarbonising transport in emerging economics पहल प्रारंभ की गई है। तो ये पहल नीति आयोग के द्वारा प्रारंभ की गई है और इसके साथ में ही इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम जो है ये नीति आयोग के साथ मिलकर के इस पहल के ऊपर काम करेगा। इसका मुख्य उद्देश्य है कि जो कार्बन उत्सर्जन है उसको कम करने वाली या ऐसी परिवहन प्रणाली विकसित करना जो कम से कम कार्बन उत्सर्जन करता हो, करती हो या फिर। अगला है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। तो 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना अठारह सौ चौरानबे में इसी दिन की गई थी, 23 जून को। इसीलिए प्रतिवर्ष 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? स्विट्जरलैंड की एक जगह है ल्यूजेन, ये या बना हुआ है ल्यूजेन, तो ल्यूजेन में इसका मुख्यालय है। अगला है आईआईटी बॉम्बे ने नाविक जीपीएस सैटेलाइट के लिए एक आईसी चिप विकसित की है जिसका नाम है, तो जैसे कि गूगल मैप्स है वैसे ही अपना जो भारत का जीपीएस सिस्टम है उसका नाम है नाविक। तो इसको और अधिक क्या बोलते हैं उसका सिग्नल्स अच्छा करने के लिए, सिग्नल्स की क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए एक स्वदेशी आईसी चिप विकसित की गई है, उसका नाम ध्रुव है। और जो नाविक प्रोजेक्ट है यानी कि अपना स्वदेशी जीपीएस विकसित करने का ये जो प्रोजेक्ट था नाविक, इसको 2013 में लॉन्च किया गया था। अगला है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो अध्यक्ष हैं और प्रबंध निदेशक मुकेश अंबानी, ये Forbes real time billionaires list में कौन सा स्थान इन्हें प्राप्त हुआ है? तो इनको नौवां स्थान प्राप्त हुआ है। एशिया, अब भारत के सबसे समृद्ध व्यक्ति ये हैं और पहली बार ऐसा हुआ है कि टॉप टेन में ये आए हैं।
अगला है, हाल ही में किस मेट्रो ने अपने एक स्टेशन को शी मैन के रूप में विकसित करने की घोषणा की है, जहां पर ट्रांसजेंडर के लिए विशेष सुविधाएं एवं रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए जाएंगे? तो नोएडा और ग्रेटर नोएडा जो मेट्रो स्टेशन है, सॉरी नोएडा और ग्रेटर नोएडा जो मेट्रो है, उसने अपना एक स्टेशन है नोएडा सेक्टर 50, नोएडा सेक्टर 50, इसको शी मैन के रूप में विकसित करने की घोषणा की है। इसमें होगा क्या कि ट्रांसजेंडर्स के जो राइट्स होते हैं उनको प्रमोट किया जाएगा और वहाँ पर बहुत सारे ट्रांसजेंडर्स को कोशिश की जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वहाँ पर नियुक्त किया जाए। उस थीम पे ये बेस्ड मेट्रो स्टेशन होगा। अगला है, अच्छा, अपनी तरीके की अगर कोई एक नई पहल होती है तो वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। जो बहुत सारे राज्य या बहुत सारी पहल उस टाइप की पहले हो चुकी परियोजनाएं आ चुकी हैं तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है। लेकिन अगर ये शी मैन वाली आप देखोगे तो अपनी टाइप की ये पहली पहल है। जैसे कि इससे पहले एक पूर्ण रूप से एक रेलवे स्टेशन को आ, महिलाओं के द्वारा संचालित किया जा रहा था, तो वो अपने टाइप अपने टाइप की एक अलग तरीके की पहल हो गई थी, तो कई सारे एग्जाम्स में वो क्वेश्चन पूछा गया था। तो वैसे ही इस क्वेश्चन के भी पूछे जाने की संभावनाएं अधिक हैं। हाल ही में किस भारतीय अर्थशास्त्री ने जर्मन बुक ट्रेड का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार जीता? तो ये भारतीय मूल के इकोनॉमिस्ट हैं अमर्त्य सेन या अमर्त्य सेन, इन्होंने ये जर्मन बुक ट्रेड का जो शांति पुरस्कार है वो जीता है। इनको इनका जो काम है, जो विश्व में सामाजिक अन्याय को उजागर करने के लिए इन्होंने प्रयास किया, उसके लिए ये इन्हें प्राइज दिया गया है। इसके अलावा इन्होंने 1998 में नोबेल प्राइज भी जीता था। अगला देखते हैं, हाल ही में युक्ति का दूसरा संस्करण युक्ति 2.0 वेब पोर्टल किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया? तो मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी जो है उसके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। और युक्ति का फुल फॉर्म है young India combating combating COVID nineteen with knowledge technology and innovation, इसका फुल फॉर्म है। इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि जो इनोवेटर्स हैं और साथ ही उन इनोवेटर्स के आइडियाज़ में जो इन्वेस्ट करने वाले लोग हैं यानी कि इन्वेस्टर्स हैं, तो इनको एक प्लेटफॉर्म पे लेकर के आएगा। तो जाहिर सी बात है ऐसे अगर एक प्लेटफॉर्म पे इन्वेस्टर्स और इनोवेटर्स साथ में होंगे तो दोनों को सुविधाएं होंगी और जो एक माहौल होता है इनोवेशन का, एंटरप्रेन्योरशिप का और स्टार्टअप का, उसको भी बूस्टअप मिलेगा। हाल ही में चर्चा में रही शस्त्र व्यापार संधि को संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा कब अपनाया गया था? तो शस्त्र व्यापार संधि को 2013 में इसे अपनाया गया था। अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि चीन ने भी घोषणा की है कि वो इसमें शामिल होना चाहता है। ये संधि ये देखती है कि जो भी पारंपरिक हथियार हैं उनकी अंतर्राष्ट्रीय बिक्री और हस्तांतरण कैसे हो रहा है उसके लिए मानक विकसित करती है। तो अभी चाइना ने भी बोला है कि वो इसमें शामिल होगा इस संधि में, तो ये चर्चा में दोबारा है, तो पूछा जा सकता है कि ये कब संधि अपनाई गई थी। अगला है, हाल ही में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया कोष को व्यक्तियों एवं संस्थानों के अनुदान के लिए खोल दिया गया। इस कोष की स्थापना कब की गई थी? तो 2006 में एक एक्ट बना करके आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005, इस एक्ट के द्वारा 2006 में इसकी घोषणा की गई थी, इसकी स्थापना की गई थी। अगला है, यूएनएचसीआर के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार 2019 में विश्व की जनसंख्या के लगभग कितने प्रतिशत को विस्थापन का सामना करना पड़ा? तो लगभग एक प्रतिशत विश्व की जनसंख्या जितनी है उसका लगभग एक प्रतिशत ने 2019 में विस्थापन का सामना किया। और ये रिपोर्ट जो 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है उसी दिन ये जारी की गई थी। और लगभग सात करोड़ पंचानवे लाख लोग इस रिपोर्ट के अनुसार 2019 में विस्थापित हुए। यूएनएचसीआर यूएन की एक एजेंसी है जो कि शरणार्थियों की जो भी समस्याएँ हैं उनसे डील करती है और इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है। इसको दो बार नोबेल प्राइज़ भी मिला है और इसको मिला था पीस के लिए मिला था, एक बार 1954 में मिला था और दूसरी बार मिला था 1981 में। दो बार इसको नोबेल का जो पीस प्राइज़ है वो भी मिला हुआ है। हेडक्वार्टर जेनेवा में है और जो भी इसकी इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताएँ ये सारे इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बिजली चोरी को रोकने के लिए निष्ठा विद्युत मित्र योजना ये किस राज्य सरकार की पहल है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य सरकार की पहल है। इसके द्वारा जो सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाएँ होती हैं वो काम करेंगी अपने एरिया में जहाँ की भी वो हैं, ताकि लोगों को जागरूक किया जा सके कि वो अपना जो बिल है वो भरें और सरकार के साथ सहयोग करें ताकि बिजली चोरी को रोका जा सके और लोगों को जागरूक किया जा सके। इसके अलावा और भी जो छोटी मोटी समस्याएँ हैं वो दूर करने का प्रयास किया जाएगा। अगला है, फुगाकू सुपर कंप्यूटर ने विश्व का सबसे तीव्रतम सुपर कंप्यूटर होने का खिताब हासिल किया। यह किस देश का सुपर कंप्यूटर है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जापान का ये सुपर कंप्यूटर है और इसकी जो गति है, जब इसको टेस्ट किया गया तो इसने 415.5 पेटाफ्लॉप्स का परिणाम दिया और इसी के साथ ये विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर होने का जो खिताब है इसने हासिल किया। अभी फिलहाल इसको जो कोविड नाइन्टीन रिलेटेड जो भी रिसर्च हो रही है उसके लिए प्रयोग किया जा रहा है। अगला है, पंद्रहवें वित्त आयोग ने स्थानीय ग्रामीण निकायों के लिए वित्त वर्ष 2020-2021 की अवधि के लिए कितने रुपये की कितने रुपए के अनुदान की सिफारिश की है? तो साठ हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए के अनुदान की सिफारिश की है पंद्रहवें वित्त आयोग ने। तो इसके अलावा वित्त आयोग से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो जो पहला वित्त आयोग था वो 1951 में इसको स्टैब्लिश किया गया था वित्त आयोग को पहली बार 1951 में, वित्त आयोग अधिनियम 1951 बना करके। आर्टिकल 280 जो भारतीय संविधान का है उसमें वित्त आयोग के गठन और उसके कार्यों की चर्चा की गई है। राष्ट्रपति प्रति पाँच पाँच वर्ष के लिए वित्त आयोग की स्थापना, सॉरी, वित्त आयोग का गठन करता है। और जो अभी पंद्रहवां वित्त आयोग है तो इसके अध्यक्ष एन के सिंह है। कई सारे एग्जाम में ये पूछा जा चुका है, तो चांसेस कम है कि पूछा जाए इसके अध्यक्ष कौन है। अगला है, इंदिरा रसोई योजना किस राज्य सरकार की पहल है? तो इंदिरा रसोई योजना राजस्थान की पहल है। इसके अंतर्गत सस्ती दर पर जो ऐसे लोग हैं जिनको नीड है, जिनको ज़रूरत है, उनको खाना और नाश्ता उपलब्ध कराया जाएगा। अगला प्रश्न, हाल ही में देविका और पुनेजा पुल का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, वैसे तो बहुत सारे पुल बनते रहते हैं, लेकिन ये एक तो सामरिक रूप से इंपॉर्टेंट है जिस जगह पर ये स्थित है, साथ ही साथ इनका जो निर्माण है वो डीआरडीओ ने किया है, सॉरी डीआरडीओ नहीं, border road organisation, border road organisation BRO ने किया है। ये डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत एक संगठन है, तो इसने किया है। तो मेनली जो भी पुल या रोड या कोई भी ऐसे निर्माण जो ये बीआरओ करता है वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो जो इसमें जो देविका है वो उधमपुर में है और जो पुनेजा है वो भद्रवाह में है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट घोषित किया गया है? तो जो कुशीनगर एयरपोर्ट है इसको अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट घोषित कर दिया गया है। अगला देखते हैं, भारत के बाहर देश का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो भारत के बाहर जो देश का पहला योग विश्वविद्यालय है वो अमेरिका में स्थापित किया जाएगा, लॉस एंजलिस में, अमेरिका के, और इसका नाम होगा विवेकानंद योग विश्वविद्यालय। तो इसका जगह और इसका जो नाम है वो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। साथ ही जो देश का पहला योग विश्वविद्यालय था वो आपको पता होगा, पहले भी एग्जाम में पूछा गया है, वो गुजरात में स्थापित किया जाएगा या स्थापित किया जा रहा होगा। उस टाइम पर तो जब आया था तो यही था कि स्थापित किया जाएगा। तो इस योग विश्वविद्यालय का नाम होगा विवेकानंद योग विश्वविद्यालय। अगला है कि क्लाइमेट प्लेज फंड की घोषणा किसके द्वारा की गई? तो ये अमेजन के द्वारा की गई है क्लाइमेट प्लेज फंड की घोषणा। इतना इंपॉर्टेंट इसके लिए, क्लाइमेट के लिए है तो जाहिर सी बात है जो भी क्लाइमेट से रिलेटेड जो भी गतिविधियां होंगी उनके लिए इसका इस्तेमाल किया जाएगा, क्लाइमेट के पॉजिटिव डेवलपमेंट डेवलपमेंट के लिए, प्रिजर्वेशन के लिए। हाल ही में किस बैंक के द्वारा वीडियो केवाईसी प्रारंभ करने की घोषणा की गई है? तो आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा ये घोषणा की गई कि वो जो डिटेल्स होती कस्टमर की अपनी वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पता करेंगे।
हाल ही में वार्षिक टीबी रिपोर्ट 2020 जारी की गई, जिसके अनुसार 2018 की तुलना में 2019 में कितने प्रतिशत मरीजों की संख्या में वृद्धि हुई है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, चौदह प्रतिशत जो मरीजों की संख्या है उसमें वृद्धि हुई है और 2019 में लगभग 24 लाख रोगियों को नोटिफाई किया गया है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार योजना ये किस राज्य सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है? तो ये त्रिपुरा के द्वारा प्रारंभ की गई है और इसका उद्देश्य है कि कुपोषण को कम किया जाए, मातृ मृत्यु दर को कम किया जाए। इसके लिए क्या किया जाएगा कि सरकार जो भी गर्भवती महिलाएं हैं और जो स्तनपान कराने वाली महिलाएं हैं उनको पोषण किट प्रदान करेगी मुफ्त में। अगला है, हाल ही में किस राज्य ने राष्ट्रीय ई पंचायत पुरस्कार 2020 जीता है? तो हिमाचल प्रदेश ने ये राष्ट्रीय ई पंचायत पुरस्कार 2020 जीता है। ये पुरस्कार जो केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय है उसके द्वारा प्रदान किया जाता है। जो हिमाचल प्रदेश है उसने अपनी सभी पंचायतों को इंटरनेट से जोड़ दिया है। इससे जो पंचायतों की कार्य की दक्षता है उसमें वृद्धि हुई है, उनकी जवाबदेही सुनिश्चित होगी, पारदर्शिता बढ़ेगी। तो इनके इस जो कार्य है उसके लिए इन्हें राष्ट्रीय ई पंचायत पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया। अगला देखते हैं, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम और बड़ी औद्योगिक इकाइयों के लिए एट वन क्लिक नामक पहल किस राज्य सरकार ने प्रारंभ की है? तो ये गुजरात राज्य सरकार की पहल है और इसका उद्देश्य है कि जो एमएसएमईज हैं और बड़ी औद्योगिक इकाइयां हैं उन्हें वित्तीय सहायता प्रदान की जाए ताकि वो जो राज्य की अर्थव्यवस्था कोविड नाइन्टीन की वजह से अव्यवस्थित हो गई है उसको दोबारा से पटरी पर लाया जा सके। अगला है कि भारतीय नौसेना ने हाल ही में किस स्वदेशी टारपीडो डेकॉय सिस्टम को अपने बेड़े में सम्मिलित किया है? तो इसका नाम है मारीच। ये डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया एक एंटी टारपीडो डिकॉय सिस्टम है। अगला है, पहले लोकसभा और विधानसभा चुनाव में पोस्टल बैलेट की जो सुविधा है वो 80 वर्ष से अधिक आयु वाले लोगों के लिए थी, लेकिन हाल ही में इसे किस आयु वाले लोगों के लिए संशोधित किया गया है? तो ये पहले 80 वर्ष से जो अधिक आयु वाले लोग होते थे वो पोस्टल बैलेट के द्वारा अपना जो वोट था वो दे सकते थे। अब ये सुविधा 65 वर्ष या उससे अधिक के जो लोग हैं उनके लिए संशोधित कर दी गई है, ताकि जो कोविड नाइन्टीन की वजह से स्थिति चल रही है, आप लोगों को जैसा पता है कि जो 60 प्लस लोग होते हैं वो ज़्यादा इसके लिए सेंसिटिव हैं इस वायरस को लेकर के, इस हेतु ये सुविधा उन्हें प्रदान की गई। साथ में जो लोग कोरोना से पीड़ित हैं और वो क्वारंटीन हैं तो अपने वोट का प्रयोग कर सके, इसके लिए उन्हें भी ये सुविधा प्रदान की जाएगी।
अगला है व्यवहार परिवर्तन नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल नामक पहल किसके द्वारा प्रारंभ की गई है ताकि कोविड नाइन्टीन को लेकर लोगों को अधिक जागरूक बनाया जा सके? तो ये नीति आयोग की पहल है और इसके साथ ही इसमें जो सहयोग करेगा बिल एवं मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन है, स्वास्थ्य मंत्रालय है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है, ये सब लोग मिल करके इसमें सहयोग करेंगे। ये एक वेब पोर्टल है नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल. इसका उद्देश्य है कि कोविड नाइन्टीन जो अनलॉक की अभी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है तो इसके दौरान जो लोगों का व्यवहार है उसके विषय में जानकारी दी जा सके, उनको निर्देशित किया जा सके ताकि जो कोविड नाइन्टीन है वो और ना फैले। अगला देखते हैं, स्विस बैंक में जमा धन के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो 77 पोजीशन पर आ गया है। अगर पिछले साल का अगर आप ये रिपोर्ट देखोगे तो वो सेवेंटी फोर्थ पे था, तीन स्थान का सुधार किया है और ब्रिटेन पहले नंबर पे। तो इसमें से दो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पहला कि भारत किस स्थान पे है तो सेवेंटी सेवेंथ पोजीशन पे है और प्रथम में कौन है, वो ब्रिटेन है। स्विस बैंक में जो भारतीयों के द्वारा जमा धन है वो 0.06% है। जो विदेशियों का कुल जमा जमा धन है स्विस बैंक में उसका 0.06% है। अगला है, नासा ने पहली बार किस अमेरिकी अफ्रीकी इंजीनियर के नाम पर अपने मुख्यालय का नाम परिवर्तित करने का निर्णय लिया है? तो मैरी डब्ल्यू जैक्सन, ये एक अमेरिकी अफ्रीकी इंजीनियर है, इनके नाम के ऊपर अपने जो मुख्यालय का नाम है वो परिवर्तित करने का निर्णय लिया है। तो 2016 में एक मूवी आई थी हिडन फिगर्स, वो मैंने भी अभी देखी थोड़े दिन पहले ही, ये क्वेश्चन आने से पहले मैंने देखा था। तो उसमें मेनली तीन कैरेक्टर्स थे, एक थी कैथरीन जॉनसन और एक ये थी मैरी जैक्सन और एक थी डोरोथी वॉन। तो ये तीनों अफ्रीकी थे, अफ्रीकी फीमेल थी। तो उस टाइम पर जो उनके साथ बहुत ज़्यादा बोल सकते हैं कि व्यवहार अच्छा नहीं किया जा सकता, किया जाता था, उसको दिखाया गया है। तो जॉन ग्लेन एक एस्ट्रोनॉट थे, ये पहले अमेरिकी थे जो अंतरिक्ष में पहुँचे थे। तो इसी के ऊपर वो बेस्ड स्टोरी है पूरी, कैसे इन लोगों ने स्ट्रगल किया इन तीनों फीमेल्स ने, वो दिखाया गया। आप लोग ज़रूर देखिएगा, बहुत ही मोटिवेटिंग स्टोरी है। अगला है, भारतीय रेलवे ने 6000 से अधिक स्टेशनों पर वीडियो निगरानी स्थापित करने के लिए किस संगठन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो रेलटेल, ये इस कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है ताकि वीडियो निगरानी की जा सके 6000 से अधिक जो रेलवे स्टेशन है उनके ऊपर। अगला है, कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभावों के बाद वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए सदस्य देशों को एक मंच प्रदान करने हेतु गरीबी उन्मूलन के लिए गठबंधन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। मेनली ये एक तो गरीबी उन्मूलन के ऊपर तो फोकस करेगा ही करेगा, साथ ही कोविड नाइन्टीन के बाद जो स्थितियाँ हैं उनसे निपटने के लिए प्रयास करेगा, साथ ही विश्व शांति को बढ़ावा देगा, मानवाधिकार को प्रोत्साहित करेगा, सतत विकास पर भी फोकस करेगा। ये इसके मेन बिंदु होंगे जिनके ऊपर फोकस करेगा। अगला है, हाल ही में कौन मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष बनी? तो क्लेयर कोनोर ये एक महिला है जो इंग्लैंड की पूर्व क्रिकेटर है, इन्हें एमसीसी का मेंबर बना, सॉरी अध्यक्ष बनाया गया। ये पहली बार हुआ तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब है ये बहुत विश्व का बहुत ही प्रतिष्ठित क्रिकेट क्लब है। इसकी स्थापना 1787 में की गई थी, तब से लेकर के 2020 अब जाकर के ऐसा हुआ है कि पहली बार कोई महिला इसकी अध्यक्ष बनी, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये क्लब भी बहुत प्रतिष्ठित है, तो एग्जाम में क्वेश्चन इससे आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगला है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक हुए पीसी महालनोबिस, तो या प्रशांत चंद्र इनका पूरा नाम है महालनोबिस। इनका जन्म दिवस होता है 29 जून को। इकोनॉमिस्ट थे बहुत बड़े, तो इन्हीं के इनको क्या बोलते हैं सम्मान देने के लिए 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जा रहा है। 2007 में घोषणा की गई थी, तब से प्रतिवर्ष ये राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। और इनका योगदान अगर जानना है तो आप ये जान सकते हैं कि जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी उसके जो मुख्य योजनाकार थे वो यही थे, इन्हीं के पूरे योजना के ऊपर वो योजना आधारित थी। अगला है, वृक्षारोपण को प्रोत्साहित करने के लिए संकल्प पर्व नामक अभियान किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो इसको दूसरे तरीके से ऐसे भी पूछ सकते हैं, ये वैसे संस्कृति मंत्रालय के द्वारा ये प्रारंभ किया गया है। ये दूसरे तरीके से भी पूछ सकते हैं कि वृक्षारोपण को प्रोत्साहित करने के लिए हाल ही में संस्कृत मंत्रालय ने, संस्कृति मंत्रालय ने कौन सा अभियान लॉन्च किया है? तो संकल्प पर्व हो जाएगा। और इसका, इसकी जो अवधि है वो है 28 जून से लेकर के 12 जुलाई तक। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अवधि नहीं पूछते हैं ज़्यादातर, पीसीएस में तो नहीं पूछते हैं, जो पीसीएस के एग्जाम होते हैं, वनडे एग्जाम जो और बहुत छोटे होते हैं, SSC या रेलवे बैंकिंग, उसके लिए तो नहीं पता। तो 28 जून से लेकर के 12 जुलाई तक ये मनाया जाएगा। और जो देश की हर्बल विरासत का प्रतिनिधित्व करने वाले पाँच प्रमुख पौधे हैं, बरगद, पीपल, अशोक, बेल और आंवला, तो इसमें जो है इन पौधों के रोपण को प्रोत्साहित किया जाएगा। और संस्कृत मंत्रालय ने अपने सभी जो उससे जुड़े हुए लोग हैं, यानी कि उसमें जो भी लोग कार्य करते हैं, हर कर्मचारी, उससे उनको प्रोत्साहित किया, उनसे निवेदन किया कि कम से कम इन पांचों में से कोई एक पौधा वो इस अवधि में ज़रूर लगाएँ, और अगर ये नहीं उपलब्ध हैं तो कम से कम कोई भी एक पौधा ज़रूर वो लगाएँ।
अगला है, किसके द्वारा भारत में गुणवत्ता और स्कूल शिक्षा प्रणाली में सुधार लाने के लिए स्टार्स कार्यक्रम के अंतर्गत 500 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी गई? तो वर्ल्ड बैंक ग्रुप के द्वारा इस 500 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी गई है। और स्टार्स का फुल फॉर्म है strengthening teaching learning and result for states. तो स्कूली शिक्षा में सुधार लाने के लिए, उसकी गुणवत्ता को सुधारने के लिए इन पैसों का प्रयोग किया जाएगा। विश्व बैंक ये लोन देगा। अगला है, नशा मुक्त भारत वार्षिक कार्य योजना 2021-2022 किस मंत्रालय के द्वारा प्रस्तुत की गई? तो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय की ये पहल है। अगला है, किल कोरोना नामक अभियान किस राज्य के द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो मध्य प्रदेश का ये बहुत फेमस एक अभियान है, एक जुलाई से ये प्रारंभ किया गया। और इसके अंतर्गत ये किया जाएगा कि घर घर जाकर के स्वास्थ्य सर्वे किया जाएगा ताकि जो कोविड नाइन्टीन है उसको कर्व किया जा सके। अगला है, पाक अधिकृत कश्मीर में कोहाला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो कोहाला जल विद्युत परियोजना झेलम नदी पर स्थित है। ये चर्चा में क्यों है कि एक तो ये पीओके में स्थित है और जो बाहर चीन का एक इनिशिएटिव है सी पैक, तो उसके अंतर्गत यहाँ पर ये जो कोहाला जल विद्युत परियोजना है, इस योजना को स्थापित करने की चीन योजना बना रहा है। भारत इसके लिए आपत्ति कर रहा है, विरोध कर रहा है, तो इसलिए चर्चा में इसलिए पूछा जा सकता है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगला है, हाल ही में लाजरस चकवेरा को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया? तो इन्हें मलावी का राष्ट्रपति चुना गया। मलावी एक जो मेडागास्कर के थोड़ा सा पीछे जो ईस्टर्न कोस्ट है अफ्रीका का, तो मोजाम्बिक है, मोजाम्बिक के थोड़ा सा और पीछे ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है मलावी, जिसकी राजधानी है लिलोंगवे, तो वहां का इन्हें राष्ट्रपति चुना गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा आदर्श पुलिस स्टेशन योजना शुरू शुरू करने की घोषणा की गई है? तो छत्तीसगढ़ के द्वारा यह घोषणा की गई है और इसका उद्देश्य है कि पुलिस को जनता के प्रति और अधिक संवेदनशील बनाया जा सके। जो महिलाएं आती हैं, जो बच्चे वहां पर आते हैं अपनी समस्या लेकर के, उनके साथ कैसे बिहेव किया जाए, इसके लिए उन्हें जागरूक बनाया जाएगा, संवेदनशील बनाया जाएगा। इसके लिए छत्तीसगढ़ ने ये अभियान शुरू किया है। अगला है, हाल ही में किस बैंक ने युवा पे नामक डिजिटल वॉलेट ऐप लॉन्च करने की घोषणा की है? तो ये बैंक ऑफ बड़ौदा ने घोषणा की है। अगला है, फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी की जाएगी। तो 2023 का जो फीफा महिला विश्व कप होगा उसकी जो मेज़बानी है वो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के द्वारा संयुक्त रूप से की जाएगी। अगला है कि आवारा पशुओं के प्रबंधन एवं खुले में चराई को रोकने के लिए गोधन न्याय योजना ये किस राज्य की पहल है? तो ये छत्तीसगढ़ की पहल है। इसके अंतर्गत ये किया जाएगा कि पशुपालकों को सहायता भी दी जाएगी और उन्हें जागरूक किया जाएगा कि जो गोवंशीय पशु हैं उनका भी पशुपालन करें, उनकी रुचि बढ़ाई जाएगी उनके पशुपालन के लिए। अगला है, भारत में, भारत ने खलोंगचू पनबिजली परियोजना के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो खलोंगचू पन पनबिजली जो परियोजना है ये भूटान में ही स्थित है और भूटान के साथ इसके लिए समझौता ज्ञापन पर एक हस्ताक्षर किया है। 600 मेगावाट की एक परियोजना है, भारत और भूटान की संयुक्त परियोजना है और ये 2025 तक इसको पूरी करने का लक्ष्य रखा गया है। अगला है कि प्लाज्मा थेरेपी परीक्षण अभियान प्लेटिना किस राज्य की पहल है? तो ये महाराष्ट्र की पहल है। इसके अंतर्गत ये किया जाएगा कि जो भी कोविड नाइन्टीन के मरीज हैं, गंभीर रूप से जो पीड़ित हैं उससे, उनको प्लाज्मा की दो खुराक मुफ्त दी जाएंगी। अगला है, किस भारतीय संस्थान ने प्रोजेक्ट प्राण के तहत एक गहन गहन देखभाल इकाई यानी कि आईसीयू ग्रेड वेंटिलेटर विकसित किया है? तो आईआईएससी जो बेंगलुरु है उसके छात्रों ने प्रोजेक्ट प्राण के तहत ये आईसीयू ग्रेड वेंटिलेटर विकसित किए हैं और ये हंड्रेड प्रतिशत स्वदेशी हैं। अगला है, हाल ही में किसे आईसीसी के अंपायर के एलीट पैनल में शामिल किया गया? तो हाल ही में नितिन मेनन को, ये अंपायर हैं, इन्हें शामिल किया गया है आईसीसी के अंपायर का जो एलीट पैनल होता है उसमें। इससे पहले इसमें दो और भारतीयों को शामिल किया जा चुका है, तो ये तीसरे भारतीय नितिन मेनन। इससे पहले जो श्रीनिवास वेंकट राघवन थे उनको शामिल किया गया था और उसके बाद दूसरे नंबर पे सुंदरम रवि को शामिल किया गया था, तीसरे नंबर पे ये नितिन मेनन है। तो इस लेक्चर में इतना ही है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, आगे डिस्कस करेंगे current affairs. तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर आपका कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो तब तक के लिए धन्यवाद। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में।